हलो दोस्तों कैसे हैं आप सब तभाय मुझे लेना था एक बजट एक्शन कैमरा मोटो व्लोगिंग के लिए और मेरा बजट था 10,000 से लेकर 15,000 के बीश में अब आप लोगों को बता है कि इस बजट में सस्ती चाइनीज ब्रांड जैसे की IZI, Hineso, DJ Cam, Digitech इस तरह के कैमरे म पास-पास उसके बाद इसका प्राइस ड्रॉप हुआ लगबग 30,000 तक और अभी मिल रहा है मात्र 15,000 की बी अंदर जो कि बाई किलर डिल थी और इसलिए मैंने इसको पर्चेस कर लिया हालाकि इसमें एक मेजर इशू था जो कि अभी अपडेट से फिक्स किया जा चुका ह ऐसा लोगों का कहना है तो आज इसके पूरी टेस्टिंग होने वाली है कि क्या सच में यह कैमरा इस प्राइस में वर्थ है या नहीं सब कुछ आप लोगों को बताने वाला हूं रिक्वेश्टे वीडियो पूरी देखें और वीडियो पसंद आए तो लैक शेर सब्सक्रा किसमें वारंटी मिलने वाली है और यहां पर क्योर कोड दिया गया है जिसको स्कैन करके आप डीजे आई मीमो एप को डाउनलोड कर सकते हैं अब बॉक्स को अपन करते हैं तो यहां पर एक और बॉक्स मिलता है जिसके अंदर क्विक स्टाइड गाइड और कुछ पेपर व मिलता है तो यहां पर मैगनेटिक याड गया है जो कि आप गाले में लटका सकते हैं और इसको चेश्ट पे माउंट कर सकते हैं उसके ब अब इसको on करते हैं तो यहाँ पर ऊपर में एक बटन ने डिस्क को प्रेस करना है और यह on हो जाता है बाकि सबसे पहले language चूज कर लेना है तो यहाँ पर मैंने English चूज कर लिया है बट देख सकते हैं अभी भी यह Chinese में ही है तो जब तक आप से पैर नहीं करेंगे language चेंज और पर बहुत ही एजी है बस DJI Mimo app को ओपन करना है और देख सकते हैं यहाँ पर कैमरा आगी आए और कनेक्ट पर टैप कर लेना है और इजी लिए फोन से कनेक्ट हो जाता है तो देख सकते हैं कैमरा एप से कनेक्ट हो गया है और एक अपडेट भी आया था उसको मैंने बैटरी मोडिल कुछ इस तरह का है जहां पर डीजाय की बैंडिंग और इसमीं आपको बटन मिल जाती ए बागी यहां पर भी मेगनेटिक पिन मिल जाती है और इसको अबाइज करना बहुत ही है बस इस तरह से चिपक जाता इए देख सकते हैं दोनों में आपको बटन मिल जाएगा और यहां पर लॉग भी दिया गया तो जब तक लॉग को प्रेस नहीं करेंगे यह अलग नहीं होगा और जो एड़ेप्टर मौट मिलता है उसमें भी लॉग दिया गया ऐसा नहीं कि बस मैगनेटिक है और इसका मैगनेट भी काफी ज़्यादा पाउरफुल है तो अगर आप ड्राइब करते हैं बाइक तेश चलाते हैं तो भी यह निकलेगा नहीं अब इसमें केस लगाना भी काफी एज़ी है बस इस तरह से कैमरे को अंदर डालना है और केस फिट हो जाता है बा बहुत सारे लोगों का कहना था कि इसका फिक्स हो चुका है अपडेट के जरीए बट मुझे ऐसा लगा नहीं खेर सब कुछ आप लोगों को बताने वाला हूँ वोडियो में इंड तक बने रहें शुरुबात करते हैं इसकी चीजों से जो कि है इसकी डिजाइन और है वह यशज और घुए जाती है यह जो है यह कांठी गया दिस्प्लेट करते हैं यह तब इसकुझे में उटेपल नियुक्त आग्पारए शचिन फिर्षटाय। इसको पाने में यूज़ कर सकते हैं और वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं उसके बाद यहां पर इसका जो यूजर इंटरफेस है वह काफी अच्छा है बहुत ही मिनिमल्स आए और आसानिस आपको समझ में आ जाएगा तो सबसे पहले इसको अन करते हैं और बस बटन को प कर सकते हैं और इसमें जाएंगे तो यहां से स्टोरिज देख सकते हैं यहेंगे इंटर्नल और यह एक कार्यार बाकि अब चलते हैं सेटिंग्स में तो यहाँ पर वाइस कंट्रोल उसके बाद नोटिविकेशन वाइशन तो यहाँ से आन ओफ कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर स्नेपशॉट हो गया वार्लीस करेक्शन हो गया विडियो कंप्रेशन और इसमें जाएंगे तो यहाँ पर तो इसमें जाएंगे तो यहां पर दो मोड मिलते हैं एक हाई दूसरा स्टेंडर और दोनों मोड पर मैंने चेक किया है जो कि आगे आप लोगों को पता चलेगा उसके बाद चलते हैं तो यहां पर आपको स्क्रीन ओफ वेन लॉग्ड यह सारे चीजे मिल जाती है उसके करेंगे तो आपकी बैटरी काफी बचेगी उसके बाद auto power off हो गया LED को जाए उसके बाद macro lens से detection हो गया उसके बाद चलते हैं तो यहां पर horizon calibration और यहां पर continue last live stream उसके बाद language factory reset device information और यहां पर compliance information उसके बाद नीचे से swap अप करेंगे तो यहां से resolution को set कर सकते हैं जैसे जैसे कि 1080p हो गया 4K हो गया और यहां पर aspect ratio भी upset कर सकते हैं इसमें और निची में आपको frame rate मिल जाते हैं जैसे कि 60 हो गया 100 हो गया 120 fps यह upset कर सकते हैं बाकि यहां पर corner पर tap करेंगे तो यहां से भी stabilization को on off कर सकते हैं और इसमें आपको 3 mode मिलते हैं एक तो है off दूसरा है study उस उसके बाद right से swipe करेंगे तो यहां पर आपको FOV यानि field of view offset कर सकते हैं आपको standard रखना है या फिर ultra wide रखना है उसके बाद mode को switch करने के लिए बीच में इस तरह से swipe करना है तो यहां पर आपको सबसे पहले photo उसके बाद video उसके बाद quick clip slow motion और time lapse यह सारी modes मिल जाते हैं इसमे तो देख सकते हैं UI काफी simple सा है और इसका touch response भी काफी अच्छा है तो अराम से आप इसको use कर सकते हैं बाकी दोनों में से किसी button को press करेंगे तो recording चालो हो जाएगी और अभी देख सकते हैं जो LED right है वो green है recording चालो करते ही यह rate हो जाती है तो इस तरह से blink करती रहती है और साम बहुत ही मस्त है आपको हर जगा पर implement देखने को मिलता है इसमें इसमें वाइस कंट्रोल का feature भी दिया गया है जो कि बहुत ही सही से work करता है indoor में बाकी outdoor में अगर बहुत ज्यादा शोर है तो फिर वहां पर यह work नहीं करता है जैसे कि दख सकते हैं अभी camera on है start recording तो recording चालो अब किसल का camera दिया गया है और बहुत ही जबरदस है और मेरे साबसे इस प्राइस में बेश्ट है इसमें 4K 120 fps तक वीडियो शूट कर सकते हैं उसके बाद time-lapse, hyperlapse काफी सारे option मिल जाते है बाकि इसका field of view है 155 degree तक तो बहुत ही ज्यादा wide angle में यह वीडियो शूट करता ह बाकि इसमें internal 2 mic मिल जाती है डिसके audio quality भी अच्छी है बट अगर आप आउडर में शूट करते हैं तो वहाँ पर आपको अलग से mic लगाना पड़ेगा और इसका type-c port है वह external mic को support करता है तो इसमें मैंने अपना type-c wireless mic यूज किया और वह अच्छा से work कर रहा था बाकि काफी सारी video record की है और यहां पर मैं अपना हो को sample दिखा देता हूँ तो अभी मैं बैक चलाने वाला हूँ और फिर दखते हैं कि कैसी फोटेज आती है तो अभी सूरज बिल्कुल सामने है और इसलिए shadow report फोला साथ हो गया है बाकि dynamic frame काफी अची है और देख सकते हैं video काफी stable है तो अभी मैं opposite side आगया हूँ और सुरज पीछे और देख सकते हैं सब कुछ अच्छे से बेल एक्स्पोज है बाकि कर्स भी काफी है तक natural है और जो dynamic nature काफी अची है देख सकते है sky map को बाद दिलना होगा तो मेरी साब से वोडियो व्लोग पिले काफी सरी डिवाइस है तो देख सकते हैं video पाटी बहुत ही बढ़ी हाई और काफी अची डिटल समल जाती है बाकि मैंने back चलाते हुए video shoot की है तो देख सकते हैं जो इसका stabilization है वो काफी अच्छा है और यहाँ पर आपको तीन तरग का stabilization मिल जाता है एक तो है normal study mode दूसरा है rock study जो के मैंने apply किया हुआ है और तिसरा है horizon lock और इसमें क्या होता है कि अगर आप recording करते समय इस तरह से 45 डिग्री तक इसको rotate भी करते हैं तो वीडियो काफी stable रहती है और इसमें जरा भी फर्क नहीं पड़ता है तो यह चीज में जो काफी पसंद इसकी बाकी फोड़ोग्राफी के बात करें तो यहां पर इसकी quality में जो decent लगी हाला कि 12 megapixel में image capture करता है तो details काफी अच्छी मिल जाती है और यहां पर मैं आप लोगों को sample दिखा देता हूँ तो video quality बहुती बढ़ा मिलती है और image quality यहां पर decent से मिल जाती है बाकी बात करें बैटरी की तो इसका battery backup भी काफी अच्छा लगा मुझे और बस camera की बात करें तो यहां पर 19 मिनट तक recording कर सकते हैं 4K 60fps बाकी battery module की बात करें तो यह तीन बर camera को charge कर देता है तो टोटल यहां प आपको 57 minutes लगबग 1 घंटे के recording कर सकते हैं 4K 60fps और अगर आप Full HD में record करते हैं तो वहां पर आपको और ज्यादा battery backup मिल सकता है बाकी अगर आप 4K 120fps पर record करते हैं तो वहां पर आपको battery backup कम भी मिल सकता है तो overall battery backup काफी बढ़ है इसका और इसमें fast charging का support दिया गया है तो एक घंटे के अंदर full charge हो जाता है इसमें 32GB की storage मिल जाती है जिसमें से 22.3GB की free space मिलती है और मैंने 4K 60fps पर recording की तो लगबग 33 से लेकर 35 minutes तक recording हो जाती है बाकि इसमें आप 256GB का SD card लगा सकते हैं और इसमें high speed card ही support करता है तो memory को आप expand कर सकते हैं बाकि यहां तो camera बहुत ही heating issue था वो fix हो चुका है update के जरिये बट जब मैंने इसको unbox किया था तो एक update आया था और मैंने बिल्कुल latest version पर update कर दिया इसको बट अभी इसमें काफी बड़ा heating issue है तो जब मैंने इसको लिया था तो उस टेम weather काफी गरम था लगबग 42 से लेकर 45 degree तक temperature था और मैं इसमें 4K 60 पे recording की तो camera में 2 मिनट 30 सिकंड या फिर 2 मिनट 40 सिकंड की recording होती थी उसके बद camera बन हो जाता था और यह चीज़ मैंने कई बार try की तो यहां पर बस 2 मिनट से लेकर 3 मिनट तक ही recording होती थी 4K 60 पे उसके बद camera बिलकुल आग के तरह गरम हो जाता था तो यह एक बड़ा issue द इस पर फिर भी 3 मिनट में camera गरम हो जाता था और overheat होकर बन हो जाता था हाला कि इसमें आपको अंदर जाएंगे तो दो mode मिलते हैं एक तो यह standard temperature और दूसरा ही high temperature जो की ज्यादा हीट होने के बाद भी recording को बन नहीं करता है तो उस mode पर मैंने recording की तो इसने 3 मिनट 17 सिकंड की recording की उसके बाद overheat होकर बन हो गया तो समझ सकते हैं गर्मी की मौसम में यह camera बिल्कुल भी वर्थ नहीं यह लेना because अगर आप कोई special moment को capture करना चाहते हैं तो उस time हो सकता है यह hit हो जाए और फिर बन हो जाए और बन होने के बाद अगर आप दुबार से recording स्टार्ट करते हैं तो फिर बस एक मिनट या फिर एक मिनट 20 सिकंड से 30 सिकंड की recording करता है यह और फिर बन हो जाता है तो overheat होने के ब और सेम प्रॉब्लम देखने को मिले मुझे तो गर्मी के मौसम के लिए यह कैमरा बिल्कुल भी वर्त नहीं है हाला कि अभी वेदर अच्छा हो गया है विकास बारी शुरू हो गई है और अभी टेंपरेचर है लगबग 27-28 डिग्री तो अभी मैंने रिकॉर्डिंग चेक तो वहाँ पर यह कैमरा बिल्कुल भी लेना वर्त नहीं है विकोज ओर हीटिंग का आपको इशु दखने को मिलेगा इसमें लेकिन अगर आप ऐसी एरिया में रहते हैं जहां पर ठंड रहती है जैसे कि कश्मीर शिमला मनालीस पिती तो वहाँ पर यह कैमरा बिल्कुल पर में नहीं लेंगे तो प्रैस के बहुत ही बढ़ा कैमरा है लेकिन एक सबसे बड़ा इशु है वह ही हीटिंग इशु और अगर आप ऐसी एरिया में रहते हैं जहां पर घर में गर्मी रहती है तो फिर इसको लेना वर्त नहीं है विकोज आप परिशान हो जाएंगे तो यह इसक्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुए वहां से जाकर पर्चेस कर सकते हैं बहुत सारे सेलर कैमरे के साथ केस को फ्री में नहीं देते हैं बलके अलग से बैशते हैं तो मैंने जो लिंक दिया है उससे जाकर पर्चेस करेंगे तो आपको केस फ्री में मिल जाएगा औ इससे अपका कैमरा प्रोटेक्ट रहेगा, तो बस यह था इस वीडियो में उम्हीद आप लोगों को वीडियो पस्तन आई होगी और आप लोगों के लिए हैलफुल रही होगी तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, और मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में अपना ख्याल रखे बाइ